दोस्तों beyond infinity में आईडी एक्टिवेशन पेमेंट कैसे करते हैं जानिए। सबसे पहले आपको अपना आईडी लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद टेलीग्राम बोट एक्टिवेट करना है। उसके बाद केवाईसी करना है। केवाईसी कंप्लीटेड करने के बाद आपको फाइनेंस में जाना है। उसके बाद परचेज प्रोडक्ट में जाना है। उसके बाद परचेज नाउ के नीचे क्रिप्टो करेंसी में टच करना है। उसके बाद कंटिन्यू में टच करना है। फिर से कंटिन्यू में टच करना है। उसके बाद सिलेक्ट वन में जाना है। उसके बाद USDT TRC twenty को सिलेक्ट करना है। उसके बाद कंटिन्यू टू पेमेंट में टच करना है। थोड़ी देर वेट करना है। पेमेंट गेटवे लोड होने में टाइम लगता है। उसके बाद एड्रेस को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद वेबसाइट को गलती से भी रिफ्रेश नहीं करना है, नहीं तो एड्रेस चेंज हो जाएगा। पेमेंट करने से पहले आपको मोर डिटेल्स में टच करना है और स्क्रीनशॉट ले लेना है, क्योंकि बाय मिस्टेक से कोई भी गलती हो गया तो कंपनी को प्रूफ दे सकते हैं। एड्रेस कॉपी करने के बाद और अपने क्रिप्टो एक्सचेंज में जाना है। जैसे कि मैं बाइनेंस क्रिप्टो एक्सचेंज यूज करता हूं तो मैं बाइनेंस में आया हूं। मैंने पहले से ही 88 यूएसडीटी बाय करके रखा हूं। अगर आपके पास यूएसडीटी नहीं है तो आप यूएसडीटी बाय कर लीजिएगा। ओके, और विथड्रॉ में टच करना है। उसके बाद यूएसडीटी में टच करना है। आपके में यूएसडीटी शो नहीं कर रहा है तो सर्च कॉइन में यूएसडीटी टाइप करके सर्च कर लेना है, शो हो जाएगा। उसके बाद यूएसडीटी में टच करना है। उसके बाद send via crypto network select करना है। यहां पर एड्रेस को पेस्ट कर देना है। उसके बाद नेटवर्क में TRC twenty select करना है। अमाउंट में आपको शॉर्ट पेमेंट नहीं करना है, नहीं तो लस्ट हो जाएगा आपका यूएसडीटी। तो देखिए यहां पर कितना यूएसडीटी लग रहा है। यहां पर 53.56 है, तो आपको 54 करना है। उसके बाद यहां दो डॉलर नेटवर्क फी लग रहा है, तो टोटल 56 यूएसडीटी पेमेंट करना है। उसके बाद विथड्रॉ में टच कर देना है। उसके बाद कंफर्म में टच करना है। उसके बाद ऑथेंटिकेटर ऐप में टच करना है। उसके बाद ऑथेंटिकेटर ऐप में जाना है और यहां से कोड कॉपी करके यहां पेस्ट करना है। उसके बाद ईमेल में भी कोड जाएगा। जीमेल में बाइनेंस का मेल को ओपन करना है और कोड को कॉपी करके यहां पेस्ट कर देना है। पेस्ट करते साथ विथड्रॉ प्रोसेसिंग हो जाएगा। उसके बाद beyond infinity में चला जाना है। फिर यहां पर थोड़ी देर वेट करना है। एक से दो मिनट टाइम लगता है पेमेंट प्रोसेसिंग होने में, तब तक वेट करना है।
उसके बाद चेकआउट कंप्लीटेड हो जाएगा। उसके बाद आपके प्रोफाइल एक दो मिनट में पेड हो जाएगा। तो दोस्तों, आपको पता चल गया कैसे आईडी एक्टिवेशन पेमेंट करते हैं। अगर यह जानकारी से आपको कुछ भी हेल्प हुआ है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। ऐसे जानकारियां हम देते रहते हैं, तो हमारे चैनल में बने रहे दोस्तों। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।